दोहजार सत्रह में मेरी पत्नी और बेटी मेरे साथ रहने दक्षन कोरिया आई तो मैं बहुत जोश में था मेरी पत्नी अलग माहौल और भाषा के कारण वहाँ पर बिल्कुल भी रम नहीं पाई उसे अपने बुढ़े माता पिता और पसंदीदा काम को छोड़कर एक अजनवी जगह पर आना पड़ा जहां उसका कोई मित्र नहीं था उसके लिए हर चीज अंजानी थी जायज है वो हमेशा उदास और चुप रह दी मैं जानता था कि वो दुखी है पर समझ नहीं आ रहा था कि उसे कैसे आराम दूँ मार्च में एक दिन उसने कहा कि वो परमेश्वर में विश्वास करने लगी है मुझे लगा ये तो अच्छी बात है मेरी दादी भी एक विश्वासी थी मुझे कोई आपत्ती नहीं हुई कुछ समय बाद मैंने देखा कि वो हमेशा खुश रहने लगी है उसका पूरा आचरण पहले से बिलकुल अलग हो गया है मैं बहुत खुश हुआ धीरे धीरे मुझे उसकी कलीसिया को लेकर जग्यासा होने लगी मैंने सोचा इससे किसी में इतना बड़ा बदलाव कैसे आ सकता है एक दिन मैंने उससे पूछा कि वो किस कलीसिया में भाग ले रही है उसने कहा ये सर्व शक्तिमान परमिश्वर की कलीसिया है इससे मुझे 2014 की शांदों की जाओ यूआन घटना की याद आ गई मैं बहुत नाराज हो गया मैंने उससे सकती से कहा तुम अब उन विश्वासियों के साथ कोई संबंद नहीं रखोगी अगर उनसे संपर्क किया तो मैं तुम्हारा फोन तोड़ दूगा उसके चेहरे पर हैरानी का भाव था उसने पूछा कि मैं उससे रोक क्यूं रहा हूँ मैंने उ घुस्से से कहा क्यूं? ये तुम्हारे और हमारे परिवार के भले के लिए है क्या तुम्हें नहीं पता कि CCP सर्व शक्तिमान परमिश्वर की कलीसिया पर कारिवाई कर उसका दमन कर रही है तुम्हें 28 मई 2014 के ज्ञाव यौन मामले के बारे में नहीं पता? इस मामले का मुख्या आरोपी ज्ञांग लिदोंग इसी कलीसिया का सदस्य है इन लोगों के साथ मेल जूल रखने से क्या तुम मुसीबत मोल नहीं ले रही? उसने दिर्टा के साथ कहा ज्ञ लिदोंग और बाकी लोग सर्व शक्तिमान परमिश्वर की कलीसिया के साथ नहीं है आपको इस बात पर यकिन नहीं करना चाहिए मैं कलीसिया के भाई बेहनों से पिछले दो महीनों से संपर्क में हूँ वो सब इमानदार लोग हैं जो दूसरों के प्रती दयालू और निष्ठावान हैं किसी भी तकलीफ में वो एक दूसरे की मदद करते हैं ओनलाइन कही बातों जैसा कुछ भी नहीं है सचे, वाकई लेकिन उसकी तमाम बातें सुनकर मैंने जवाब दिया खुद ही ऑनलाइन देख लो, जान जाओगी मैं सही हूँ या नहीं फिर मेरी पत्नी ने मुझे एक जगा बिठा कर कहा कि आप बातों को अच्छे से समझने वाले इंसान हैं आपको इस पर ठीक से गौर करके सच्चाई के अनुसार बोलना चाहिए एक ही पक्ष की बात मत सुनिये उसने ये भी कहा क्या आपको 1989 के ट्यानमेन स्क्वाइर विरोध प्रदर्शन याद है चात्र ब्रष्टाचार के विरोध्य प्रदर्शन कर लोगतांत्रे का आजादी के लिए संघर्श कर रही थी लेकिन CCP ने कुछ अंजाने लोगों से चात्र होने का नाटक करवा कर उनसे तोड़ फोड़ सैनिक वाहन पलटवाए उन्होंने बहुत अराजकता फैलाई और CCP ने आरोप चात्रों पर डाल दिया इसके बाद CCP ने CCTV और रेडियो का इस्तिमाल कर अपनी जूटी रिपोर्ट फैलाई उन चात्रों को क्रांती विरोधी दंगाईयों के रूप में बदनाम किया फिर हजारों जेविच चात्रों को अपने टैंकों के नीचे दबा कर कुचल दिया फिर मेरी पतनी ने कहा जिस किसी को CCP का इतियास मालूम है वो जानता है कि ये ऐसी तानाशाही है जिसके नियाय विरोधी होने का इतियास है जब भी किसी का कोई अलग राजनेतिक विचारिया नजरिया होता है उसे हमेशा दबाया जाता है उसका दमन कर उसे मिटा दिया जाता है जब भी CCP किसी धर्मिकास था लोक तांत्रे काधिकारों के अभियान अल्ब संख्यकों के विरोध प्रदर्शनों का दमन करती है तो वो जूटे मामले गढ़कर लोगों को बरगलाती है, विरोध खड़ा करती है फिर हिंसक दमन करती है ये एक सच्चाई है वाग 28 माई का जाओ युवान मामला CCP द्वारा सर्व शक्तिमान परमेश्वर की कलीसिया को फसाने का मामला था उन्होंने सावधानी से एक और जूटा मामला गढ़ डाला ये CCP के हमेशा की चाल है सच है ऐसा वो तसियों साल से खरते आ रहे है लेकिन मैं उसकी बात नहीं सुनना चाहता था मैंने घुस्से से कहा तुम अब सर्व शक्तिमान परमेश्वर में विश्वास नहीं रख सकती मुझे अपने परिवार की सुरक्षा का खयाल रखना है मैं तुम्हें और अपनी बेटी को मुसीबत में नहीं देख सकता मुझे किसी और बात की फिक्र नहीं मैं तुम्हें आखरी बार बता रहा हूँ तुम अब उनसे कोई संपर्प नहीं रख सकती बस घर पर एक अच्छी पत्नी और मा बन कर रहो वरना तुम्हें अंदर बंद कर दूँ तो मुझे दोश मत देना फिर मैं दर्वाजा जोर से बंद कर घर से बाहर चला गया मुझे वाकई बहुत बुरा लग रहा था शादी के पिछले दस साल में मैं इस तरह उस पर कभी भी नाराज नहीं हुआ पहली बार मिलने से लेकर प्यार करने और शादी के रसमे निभाने तक हमने बहुत कुछ जहला हमारे माता-पिता का विरोध, सांस्कृतिक अंतर, उम्र का फर्क और दूर का रिष्टा हमने तमाम मुश्किलों को पार किया हमारे परिवार के लिए उसने कई साल बहुत कुछ सहा ये सब सोच कर मुझे वाकई पीड़ा होई मगर मैं सिर्फ परमिश्वर में विश्वास रखने की वज़ा से उस पर इतना गुसा हो गया जानता हूँ मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था मगर मुझे लगा कि ये हमारे परिवार के भले के लिए है वो मुझे क्यों नहीं समझ सकी मैंने अपना फोन देखा उसमें हम तीनों की बड़ी खुश्णुमा फोटो थी जिसमें हमारी बेटी मिठी मुस्कान दे रही थी मैंने मन में सोचा मैं परिवार का मुख्या हूँ मुझे उनकी रक्षा करनी होगी उन्हें कोई नुकसान नहीं पहुँचा सकता अगले कुछ दिनों में इस डर से की मेरे प्रती मेरी पतनी की भावनाओं को चोट ना पहुँचे मैंने उससे बस इतना कहा कि परमेश्वर से जुड़ी कोई भी बात मुझसे ना करे भले ही उपर से ऐसा लग रहा था कि हमारे बीच सब ठीक है मगर हमारे बीच एक खाई बन गई थी एक दिन जैसे ही मैं काम खत्म करके घर के अंदर आया मैंने कमरे से आते संगीत के आनंद मैसुर और मेरी पतनी और बेटी के ठाहा के सुने मैंने सोचा कमाल है लंबे वक्त से मैंने घर में आनंद के ऐसे स्वर नहीं सुने ये कौन सा गाना है जो उन्हें इतनी खुशी दे रहा है मैंने बहुत धीरे से दर्वाजा खोला कम्प्यूटर पर सर्व शक्तिमान परमिश्वर की कलीसिया का वीडियो चल रहा था परमिश्वर का सच्चा प्रेम छेह युवतियां भावना और आनंद में डूबी डांस करते हुए गा रही थी उनके चेहरे खुशियों से खिली मुस्कान से ऐसे दमक रहे थे कि मैं तुरंत आकर्शित हो गया मुझे भड़ी जिग्यासा हुई मैंने सोचा ये कैसे कलीसिया है? ये कैसे लोग है? ये गाना और डांस इतना आकर्शक क्यों है? क्यों इतना सुकून दे रहा है? अगर वो सच मुच बुरे लोग हैं तो उनकी मुस्कान इतनी उदार और सच्छी कैसे हो सकती है? मेरी बेटी ने मुझे आते हुए देख लिया और मेरी पतनी को मेरे लिए एक और गाने और डांस का वीडियो चलाने को कहा जिसका नाम था पूरब की ओर लाया है परमेश्वर अपनी महिमा मैं उसे रोकना नहीं चाहता था हमारे घर में ऐसा खुश्णुमा माहल मुश्किल से आया था अपनी बेटी का हाथ पकड़े हुए मैं अपनी पतनी के साथ बैठ कर देखने लगा उस वीडियो ने मुझे वाकई अपनी और खीचा उसमें टैब डांसिंग जैसा ही स्टाइल था वो बड़ी मनोहरता से नाच रहे थे ये बहुत आकर्शित करने वाला था बड़ी है मुझे इतना मगन देखकर मेरी पतनी ने मुझसे कहा ये सब सर्व शक्तिमान परमिश्वर की कलीसिया के भाई बेहनों द्वारा बनाए गए हैं ये कोई प्रोफेशनल नहीं है मैंने सोचा ये कैसे संभव है प्रोफेशनल ट्रेनिंग के बिना लोग इतना बढ़िया डांस कैसे कर सकते हैं और इन सभी वीडियो में ऐसी सकारात्मक भावना है ये प्रेरक हैं दिल को छूते और स्फूर्ती देते हैं बुरे लोगों में ऐसी सकारात्मक शक्ति कैसे हो सकती है सही है मैंने जो कुछ ऑनलाइन देखा ये उससे अलग क्यों है असल में चल क्या रहा है मुस्कुराते हुए मेरी पत्नी ने कहा है ना शांदार परमेश्वर के कारे और मार्क दर्शन के बिना क्या नौन प्रोफेशनल लोग इस तरह डांस कर सकते हैं उनकी बनाई फिल्मे देखकर आप और भी हैरान होंगे सरुषक्तिमान परमेश्वर की कलीश्या में पवित्र आत्मा का कारे है इसलिए ही उनके डांस और फिल्मे इतनी अच्छी है इन में की गई सत्य परसंगती से लोगों को लाब होता है हां उसने ये भी कहा कलीश्या के बारे में आनलाइन मौजूद नकरात्मक प्रचार CCP द्वारा पहलाए गया जूट है उसमें सच्चा ही नहीं है CCP सरुषक्तिमान परमेश्वर की कलीश्या को बदनाम करती है ताकि लोग गुमरहा होकर उसे अपना दुश्मन माने फिर वो परमेश्वर की कारे की जांच नहीं करेंगे उसका उधार खोदेंगे उसकी बात सुनकर मेरी जिग्यासा वाकई बढ़ गई मैं सोचने लगा ये कैसी कलीश्या है ओनलाइन कही गई बातें सच हैं या नहीं अपनी पत्नी को उसकी आस्था का पालन करने दू या नहीं वही संघर्ष मेरे मन में फिर से होने लगा इस संघर्ष के बाद इसकी जांच का सोचा इस काम के लिए मैं दूआरपाल की भूमिका निभा सकता हूँ अगर मैंने कलीश्या के लोगों को अनुचित बरताव करते देखा या उन्हें कुछ भी अनुचित करते देखा तो मैं उसे वहाँ से बाहर ले आऊँगा और फिर कभी नहीं जाने दूँगा अगर वैसा कुछ नहीं हुआ जिसका मुझे डर है तो मैं उसे कभी नहीं रोकूँगा उस हफते के अंत में मैंने अपनी पत्नी से कहा कि मैं सर्व शक्तिमान परमिश्वर की कलीसिया को देखना चाहता हूँ तो वो बहुत खुश हुई वहाँ पोहचने पर भाई बेहनों ने गर्म जोशी से हमारा स्वागत किया उनकी बात्चीत से मुझे लगा कि वो दयावान और निष्ठावान है मेरी घबराहट धीरे-धीरे कम हो गई फिर एक बेहन ने एक संगीत नाटी का चलाई जिसका नाम था एंजिलीना की कहानी मैंने उसे दिल्चस्पी से देखा एंजिलीना के उतार चड़ाव को देखकर मैं गहराई से प्रेरित हुआ मैं अपनी जिंदगी के बारे में सोचने लगा मेरे परिवार में घटी-घटनाओं के कारण मैं बच्पन में जगा-जगा भटका था गुजारा करने के लिए मैंने दबंगई, बेईज़ती और उदासिंता जहिली थी अब मैं जिंदगी चलाने के लिए कड़ी मेहनत कर रहा हूँ बीते वर्षों में दुख जहिल कर, उतार चड़ाव से गुजर कर ठका हुआ और दुखी होने पर भी मैं अपनी पत्नी और मित्रों के सामने खुद को मस्बूत दिखाता हूँ मेरे दिल का दर्द सच में भला कौन समच सकता है संगीत नाठिका के अंत से पहले ये गाना चला और पत्नी और दूच में भला कुझ जहाता हूँ तुपो मैंके औरागस औरना तका तका और रचस होन तका तका औरागस हो। औरागसést कमान giorno क सकना तका धनकान तका तका टका किस्तमोर का तका धनका तका तका हो। जडन覺 भी बड़ सि तून दोड़ सि अका इश सि अकी निच क सि बड़ सि भी मन क साँ Schulen सि बया विम्म बया उका कि अक dólar वह कह भी हो सुष वढ़ आमीन परमेश्वर का धन्यवाद हर एक सुर में यू लगा जैसे एक मा लंबे अर्से से खोई हुए अपने बच्चे की तरफ अपना हाथ बढ़ा रही है मुझे प्रेम की पुकार महसूस हुई मेरा दिल रो पढ़ा ये दिल चुने बार है जब वो खत्म हुई मैंने दिल से कहा संगीत नाठिका वागई अद्भुद है मेरी पतनी ने मुझे देखा और भावुकता से बोली एंजिलीना की कहानी का आपके दिल को छूना परमेश्वर का आपको प्रेरित करना है परमेश्वर का दिल बाद भाई बेहनों ने तब मेरे लिए एक वीडियो चलाया 28 माई के जहाओ युवान मामले के पीछे का सत्य उजागर हुआ इसमें अनेक संदेहास्पत पहलूँँँँँपर प्रकाश डाला गया उनका गहन विशलेशन किया गया CCP का जूट पकड़ा गया और सच्चा ही सामने आ गई मैंने देखा कि आरोपी जहांग लिदोंग और जहांग फैन ने अदालत में साफ साफ कहा सर्व शक्तिमान परमेश्वर की कलीश्या से मेरा कोई संपर्क नहीं शासन जहाव विशान के सर्व शक्तिमान परमेश्वर पर कारेवाई करता है हमारे परमेश्वर पर नहीं उन्होंने नकारा कि वो सर्व शक्तिमान परमेश्वर की कलीश्या के सदस्ये हैं और कहा कि कलीश्या से वो बिल्कुल भी संबध नहीं है लेकिन CCP ने आरोपियों की गवाहियों की परवाह नहीं की और सत्ते को पलट दिया जबरान अपराज सर्व शक्तिमान परमेश्वर की कलीसिया के लोगों पर थोप दिया क्या ये कलीसिया को बदनाम करने के लिए बोला गया सफे जूट नहीं था? पिर एक बहन ने मेरे साथ ये संगती साजा की CCP सालों से अपनी कपड़ता के लिए कोग ख्यात रही है देश-विदेश में ये बहुत बदनाम है दुनिया भर में ज्यादतर लोग इसकी असलियत देख सकते हैं अब शायद ही कोई इस पर भरोसा करता है उसने आगे कहा हम सब जानते हैं चीन में कम्यनिस्ट पार्टी की ताना शाही है न न्याय पालिका को आजादी है और नहीं प्रेस को चीनी मीडिया और अदालतें पूरी तरह से CCP सरकार द्वारा नियंत्रे थें वो सिर्फ ताना शाही के मुखपत्र और साधन बनकर रह गए हैं ये एक जग जाहिर सच्चाई है जाओ युआन घटना के तीन दिन बाद बिना किसी अदालती सुनवाई या फैसले के CCP ने TV और ओनलाइन मीडिया तंत्र का इस्तिमाल करके सारुजनिक रूप से निंदा कर दी मध्य जून में उन्होंने अपना सौ दिन का युद्ध शुरू कर दिया ताकि सर्व शक्तिमान परमेश्वर की कलीसिया का दमन और कारेवाई की जा सके उन्होंने कलीसिया को लक्ष बना कर राष्ट्र व्यापी खोजबीन की इसाईयों को गिरफतार किया शांदूंग में 28 मई को हुआ जाव युवान मामला सीसिप द्वारा सर्व शक्तिमान परमेश्वर की कलीसिया को मिठा देने के लिए गढ़ा गया जूठा मामला था यही मामली की सचाई है इसे सुनकर मैंने सोचा सीसिप कितनी घिनावनी है यह सत्य को उलटकर सर्व शक्तिमान परमेश्वर की कलीसिया को भंसाती है ताकि सत्य ना जानने वाले लोग इसके जूठ के फेर में आ जाएं और कलीसिया को पूरी तरह से गलत समझे मैं भी सीसिपी के जूट में फंस गया लेकिन एक बात नहीं समझा सीसिपी कलीसिया का इस तरह से उथ्पिड़न क्यूं करती है सर्व शक्तिमान परमेश्वर की कलीसिया पर खुन का मामला थोपना क्यूं चाहती है उसके सदस्यों को गिरफतार क्यों करना चाहती है यह आखिर चल क्या रहा है अपनी उल्जन के बारे में मैंने उनसे पूछा तो एक बहन ने जवाब दिया वो इतने पागलपन से सर्व शक्तिमान परमिश्वर की कलीसिया का दमन और हत्या का जूटा मामला इसलिए गड़ती है क्योंकि वो एक नास्तिक पार्टी है इसके संस्थापक काल माक्स एक शैतानवादी थे CCP सभी धर्मे कास्थाओं को मिटा देना चाहती है ताकि लोग उसी में विश्वास रखें और उसे अपना उधार करता मान ले माक्स परमिश्वर का विरोध करने वाले वास्तविक जीविद दानव थे उसने ये भी कहा CCP ने सत्ता में आने के बाद से परमिश्वर को खुले तोर पर नकारा है उसकी निंदा और उसका तिरसकार किया है वो इसाई धर्म को एक कुपंथ कहती है वो बाइबल की प्रतियों को कुपंथ साहित्य कहकर नश्ट कर देती है वो धर्मिक समुहों को कुपंथ कहती है ताकि उनका दमन कर सके अबंध के दिनों में सर्वशक्तिमान परमिश्वर ने चीन में प्रकट होकर कार्य किया है वचन देह में प्रकट होता है में संपून सत्य व्यक्त किया है इस किताब ने सभी धर्मों और साम्प्रदायों को जग जोड डाला है बहुत से सच्चे विश्वासियों ने सर्व शक्तिमान परमेश्वर के वचन पढ़े हैं। उन्होंने समझ लिया है कि ये वचन सत्य और परमेश्वर की वानी है। सर्व शक्तिमान परमेश्वर ही वापस आया हुआ प्रभू येश्व है। आमीन। करीब 20 साल में ही चीन में लाखों लोगों ने सर्व शक्तिमान परमेश्वर के अंत के दिनों के कारे को सुईकार कर लिया है। लोग सर्व शक्तिमान परमेश्वर पर विश्वास कर रही हैं। CCP में नहीं, इससे पागल होकर, वो परमेश्वर के कार्य की निंदा करती है, सर्व शक्तिमान परमेश्वर की कलीसिया के बारे में जूट फैलाती है, उसने कई गोपनिय दस्तावेज जारी किये हैं, और सशस्त्र पुलिस बल की तैनाधी की है, वो चीन में परमेश्वर के अंत के दिनों के सुसमाचार को रोकने की कोशिश करती है, चीन में कलीसियाओं के लोगों को गिरफदार करके उनका दमन करने पर दुली है, वो परमेश्वर के कार्य और सर्व शक्तिमान परमेश्वर की कलीसिया को मिठाना चाहती है, इससे CCP की शैतानी और परमेश्वर स वाली प्रकृती साफ उजागर होती है. सर्व शक्तिमान परमेश्वर की वचनों में कहा गया है. उपर से नीचे तक और शुरू से अंत तक शैतान परमेश्वर के कार्य को बाधित कर रहा है और उसके विरोध में काम कर रहा है. वो चाहता है एक जटके में परमेश्वर से जुड़ा सब कुछ मिटा दे. फिर से उसे अपवित्र कर उसका हनन कर दे. वो उसके कार्य को बाधित करने का इरादा रखता है. वो कैसे परमेश्वर को समान दर्जा दे सकता है? कैसे वो प्रित्वी पर मनुश्यों के बीच अपने काम में परमेश्वर का हस्तक्षे बरदाश्ट कर सकता है? कैसे वो परमेश्वर को उसके घिनोने चहरे को उजाकर करने दे सकता है? वो कैसे अपने काम को आव्यवस्थित करने के अनुमती दे सकता है? क्रोट से भवक्ता, शैतान, पृत्वी पर अपने शाही दर्बार पर परमिश्वर का काबू कैसे होने दे सकता है वह उसकी शक्ती के आगे कैसे जुख सकता है उसका कुरूप चेहरा उजाकर किया जा चुका है तो किसी को पता नहीं कि वह हसे या रोए और ये बताना कठिन है क्या यही इसका सार नहीं है? आमीन परमिश्वर का धन्यवाद, परमिश्वर की वचन सठीक है यकीनन फिर बहन ने मेरे लिए सामेवाद का जूट नामक एक वीडियो चलाया उसमें परमिश्वर के वचनों के कंच ने मुझे प्रिड़ना दी आउ साथ में पढ़ें ठीक है सर्फ शक्तिमान परमिश्वर कहते हैं हमें विश्वास है कि परमिश्वर जो कुछ प्राप्ट करना चाहता है उसके मार्ग में कोई भी देश या शक्ति ठहर नहीं सकती जो लोग परमिश्वर के कार्य में बाधा उत्पन्न करते हैं परमिश्वर के वचन का विरोध करते हैं और परमिश्वर की योजना में विगन डालते और उसे बिगारते हैं अंतदह परमिश्वर द्वारा दंडित किये जाएंगे, जो परमिश्वर के कारे की अभेलना करता है, उसे नर्ट भेजा जाएगा. जो कोई राश्ट्र परमिश्वर के कारे का विरोध करता है, उसे नश्ट कर दिया जाएगा. जो कोई राश्ट्र परमेश्वर के कारे को आस्विकार करने के लिए उड़ता है, उसे इस प्रित्वी से मिटा दिया जाएगा और उसका अस्तित्व समाप्थ हो जाएगा. आमीन. परमेश्वर का धन्यवाद परमेश्वर का अनुसरण कर रही है, उसके सूसमाचार को पहला रही है. वो और भी ज्यादा सूसमाचार फिलमे, सामोहिक कारेक्रम और डांस वीडियो बना रही है. और ज्यादा से ज्यादा लोग सर्व शक्तिमान परमेश्वर में विश्वास रखने लगे हैं. किसी इंस कोई काम ऐसे गहरे उत्पीडन के बावजूद इतनी तेजी से फैल नहीं सकता हाँ परमेश्वर से आई हर चीज फलती फुलती है मुझे यकीन था कि ये परमेश्वर से आया है सच्चा मार्ग है जांच के लायक है ये सब बातें समझ लेने से सर्व शक्तिमान परमेश्वर में तुम्हारा विश्वास रखना सही है मैं ही ना समझ था मैंने आख बंद करके CCP के जूट को मान लिया तुम्हे भी रोका मुझसे गलती हो गई उसकी आखों में आसू आ गए उसने भावोग हो कर कहा परमेश्वर की कृपा है कि आप CCP के जूट को समझ कर उल्जन से बा परमेश्वर के वचनों पर भरोसा करते हैं अपनी बातों और कामकाज में इमानदार और गरिमा पोण हैं मैं जिनके साथ काम करता हूँ यह उनसे बिलकुल अलग हैं दुनिया में उन जैसे लोग बहुत ही कम बचे हैं मुझे लगा कि सर्व शक्तिमान परमेश्वर के वचन लोगों को बदल कर सही मार्ग दिखा सकते हैं यह कलीसिया प्रेम से पर परमेश्वर के जूट से अंधा होकर अपनी पतनी की आस्था के आड़े आया फिर भी परमेश्वर ने मुझे बचाया परमेश्वर के उन वचनों के जरिये जो भाई बेहनों ने मुझे बताया परमेश्वर ने मुझे सी सीपी के जूट और उसके पीछे के सत्ते को समझ अपने सामने आने का रास्ता दिखाया मैं परमेश्वर का आभारी हूँ